तो इस क्वेश्चन में क्या बोलता है आइए देखते हैं कि in a particular place vulture का जो population है ना वो डिक्रीज कर रहा है और एक सर्टेन रेट ऑफ interest है। अगर रेट ऑफ interest सर्टेन है जिससे population डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाइंग फैक्टर हर साल के लिए सेम होगा। फिर बोलता है कि प्रेजेंट में जो वल्चर का population है वो है 29,160 और a decreased population of second and third year का जो रेशियो है वो है टेन इज टू नाइन का। तो हमें बताना है कि population of vulture in the third year क्या होगा। अच्छा देखिए, अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो जितना भी ऑप्शन है वो 29,160 से ज़्यादा है। इसका मतलब हमें जो है population जो है वो चाहिए तीन साल पहले का चाहिए, ना कि तीन साल बाद का। अगर तीन साल बाद का चाहिए होता तो जो भी ऑप्शन था वो कम होता। तो क्या सिनारियो है यहाँ पे देख लीजिए। मान लिया कि शुरू में जो population है वो P है, तो t इक्वल टू वन अगर हमने ये मान लिया है कि जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर जिससे population डिक्रीज हो रहा है वह m है, तो एक साल के अंत में जो population बचेगा वो पी एम बचेगा। T equal to two, second साल के एंड में जो population होगा वो कितना होगा, पी एम स्क्वायर होगा, और थर्ड साल के जो एंड में जो population होगा वो क्या होगा, पी एम क्यू होगा। बात तो आपको समझ में आ रही है। यहाँ पे क्या दिया है, मेरा अपना जो काम है वो बस मल्टीप्लाइंग फैक्टर का है। ये क्या बोलता है देखिए, इस पे फोकस करेंगे तो पता चलेगा कि सेकेंड एंड थर्ड ईयर का जो population का रेशियो है ना वो क्या है, टेन इज टू नाइन है। तो पी एम स्क्वायर है सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का है पी एम क्यू। ये जो रेशियो है वो कितना है, टेन इज टू नाइन है। मतलब कि वन बाई एम का जो वैल्यू हो गया वो कितना हो गया दोस्त, टेन बाई नाइन। तो एम जिस मल्टीप्लाइंग फैक्टर से population डिक्रीज हो रहा है वो है आपका नाइन बाई टेन। तो उम्मीद है नाइन बाई टेन का लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। अभी आगे चलते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है कि अगर अभी का population है ट्वेंटी नाइन वन सिक्सटी, तो हमें बताना है तीन साल पहले का population क्या होगा। तो अगर तीन साल पहले का population को अगर हम P मान लें या P डैश कुछ भी मान सकते हैं, तो इसमें मल्टीप्लाइंग फैक्टर से तीन बार मल्टीप्लाई हुआ होगा और इसके बाद मिला होगा टू नाइन वन सिक्स जीरो। तो आ जाते हैं, जो P डैश है मल्टीप्लाइंग फैक्टर मीन्स नाइन का क्यूब हो जाएगा, तो नाइन का क्यूब नाइन इंटू एटी वन और नीचे आपका एक पे एक दो तीन जीरो जाएगा, इधर आ जाएगा टू नाइन वन सिक्स जीरो। ठीक है, तो कित कैंसिल हो रहा है नौ आठ बहत्तर, सेवन ट्वेंटी नाइन से अगर देखें तो फोर टाइम्स में कैंसिल होता तो चालीस आ गया। तो पी डैश का जो वैल्यू है ना वो हो गया फोर्टी थाउजेंड। तो तीन साल पहले का जो population है वो होगा फोर्टी थाउजेंड। और उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ ले, या फिर आप टेलीग्राम का जो डाउट ग्रुप है वहाँ पे जाके पूछ सकते हैं।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।